Lalu Yadav को पांच साल की सजा और साठ लाख रुपए जुर्माना की सजा सुनाई गई है। Lalu Yadav के अलावा त्रिपुरारी मोहन प्रसाद को चार साल की सजा, दो करोड़ का जुर्माना लगाया गया है। महेंद्र सिंह बेदी को चार साल की सजा और एक करोड़ रुपए जुर्माना, उमेश दुबे को चार साल, सत्येंद्र कुमार मेहरा को चार साल, राजेश मेहरा को चार साल, महेंद्र कुमार कुंदन को चार साल की सजा मिली है। वहीं डॉक्टर गौरीशंकर को चार साल, जसवंत सहाय को तीन साल की सजा और दो लाख रुपए का जुर्माना, रविंद्र कुमार को चार साल की सजा, प्रभात कुमार को चार साल की सजा सुनाया गया, अजीत कुमार को चार साल की सजा, दो लाख रुपए का फाइन लगाया गया, बिरसा उरांव को चार साल की सजा और तीन लाख रुपए का जुर्माना और नलिनी रंजन को तीन साल की सजा हुई। इसके अलावा तीन अन्य दोषी पंद्रह फरवरी को कोर्ट में उपस्थित नहीं हो सके थे, जिसके चलते कोर्ट ने तीनों के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। दरअसल डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस दशमलव पांच करोड़ के अवैध निकासी हुई थी। उन्नीस सौ नब्बे से पंचानवे के बीच डोरंडा कोषागार से अवैध निकासी की गई थी। मामले में सीबीआई ने एक सौ सत्तर लोगों को दोषी बनाया था, जिसमें पांच दर्जन लोगों की सुनवाई के बीच ही मौत हो गई। मौजूदा वक्त में निन्यानवे आरोपी ट्रायल फेस कर रहे हैं, फेस कर रहे थे और साल दो हज़ार तीन में फाइनल चार्जशीट दाखिल किया गया था। तो ग्राफिक्स के जरिए हम आपको समझा रहे थे कि कितने कितने साल की सजा हुई है। वहीं Lalu Yadav के बड़े साले प्रभुनाथ यादव ने सजा प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि उन्हें न्यायालय पर पूरा भरोसा है, कोर्ट के फैसले के खिलाफ हो या हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाएंगे।
कहें कि यही जगन्नाथ मिश्रा जी को इसी केस में बरी कर दिया गया, हमारे गरीबों के नेता को पाँच साल किया गया, इनको भी बरी करना चाहिए हमारे जज साहब को बरी करना चाहिए।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। बरी करना चाहिए था। क्या करेंगे आप लोग?
अब तो जाएंगे हाई कोर्ट।
हाई कोर्ट जाएंगे।
और भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और सर राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने आरजेडी सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav को चारा घोटाले मामले में सजा मिलने के बाद तीखी प्रतिक्रिया दी है। दीपक प्रकाश ने कहा कि जो जैसा करेगा वैसा ही पाएगा, भ्रष्टाचार के लिए उपयुक्त सजा मिलनी ही चाहिए, उन्हें इससे सीख लेनी चाहिए और आगे गलत करने से डरना चाहिए।
अपेक्षित था, पहले भी इस प्रकार के निर्णय आ चुके हैं। इस प्रकार के निर्णय आने से राजनेताओं और अधिकारियों को सीख मिलता है कि कोई गलत ना करे।
वहीं Lalu Yadav को सजा मिलने पर Jharkhand बीजेपी के प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि इस फैसले से यह स्पष्ट हो गया कि आप कितने भी बड़े पद पर क्यों ना हो, कानून के लंबे हाथ एक न एक दिन आप तक जरूर पहुँचते हैं। राज्य सरकार लालू प्रसाद को आवश्यकता पड़ने पर सारे चिकित्सा व्यवस्था मुहैया कराए, लेकिन उन्हें राजकीय अतिथि बनाकर ना रखे।
और ये ऐसे भी अब तक का सबसे बड़ा घोटाला था जिसमें डोरंडा से एक करोड़ की राशि की निकासी की गई थी, उसका बंदरबाट किया गया था। और यह उन लोगों के द्वारा किया गया था जो गरीब और शोषितों को न्याय दिलाने की बात करते थे। इस बार लालू प्रसाद जब रिम्स में पुलिस कस्टडी में है तो जिस तरीके की तस्वीरें सामने आ रही है, उनसे लोग बेरोक टोक मिल रहे हैं, जेल मैनुअल की धज्जियाँ उड़ रही है, लालू कैदी कम, स्टेट गेस्ट ज़्यादा प्रतीत होते हैं, तो उन्हें चिकित्सा जो भी सुविधा चाहिए वो मुहैया करना चाहिए राज्य सरकार को, लेकिन स्टेट गेस्ट बनाकर नहीं रहना चाहिए।
और अधिक जानकारी के लिए Jharkhand news कोऑर्डिनेटर मनोज जी हमारे साथ लाइव चैट पर जुड़ चुके हैं। मनोज जी, देखिए बात करें तो लालू प्रसाद यादव को सजा का ऐलान भी हो गया और अब इस सजा के ऐलान के बाद अगर बात करें तो ऐसे में लालू प्रसाद के वकीलों का क्या कहना है, क्योंकि उनका ये कहना है कि हम हाईकोर्ट का भी दरवाजा खटखटाएँगे, तो कहीं ना कहीं इस बीच स्वास्थ्य का हवाला भी उन्होंने दिया है।
<coughs> देखिए करिश्मा, अगर हम बात करेंगे लालू प्रसाद के वकील जो इस फैसले के बाद क्या कुछ कह रहे हैं, तो हर किसी को हमारे संविधान में यह अधिकार मिला है कि निचली अदालत के फैसले को ऊपरी अदालत में चुनौती दे सकता है। और इसी आधार पे आज जब सीबीआई की विशेष अदालत ने लालू प्रसाद को डोरंडा कोषागार मामले में दोषी पाया और पाँच साल की सजा और 60 लाख रुपए जुर्माने का अर्थदंड लगाया है, तो उसके बाद जो है उनके वकील इस बात को कह रहे हैं कि हाईकोर्ट में जाएँगे, इसके खिलाफ अपील करेंगे और वहां पे हम अपने पक्ष को फिर से रखेंगे। दूसरी तरफ एक और मामला आता है सामने में, वो उनके जमानत को लेकर के, चूंकि कोर्ट से सजा हो चुकी है, जेल हो चुकी है, फिलहाल अभी वो न्यायिक हिरासत में जेल में बंद है, रिम्स में उनका इलाज चल रहा है न्यायिक हिरासत में ही, और अब वो जमानत चाहते हैं।
जी।
तो ऐसी हालात में चूंकि उन्हें पाँच साल की कोर्ट की सजा हुई है और आईसीपीसीआर जो है आ, आ, मतलब भारतीय दंड संहिता के तहत जो है उन्हें यह अधिकार है कि पाँच साल की सजा मिलने के बाद अगर कोई कैदी आधी सजा काट लेता है तो वो अपील में जा सकता है, अपने खराब स्वास्थ्य, अपने अपनी समस्याएं, इन सारे चीज़ों को कोर्ट के सामने रख सकता है और इस आधार पे बेल, जमानत की उम्मीद कर सकता है।
जी। जी।
तो लालू प्रसाद के तरफ से इसके भी संभावनाओं को तलाशा जा रहा है। हालाँकि अभी कोर्ट का जजमेंट की कॉपी उन्हें नहीं मिली है। कोर्ट के जजमेंट की कॉपी जब मिल जाती है, उनमें किन किन चीज़ों को सामने रखा जाता है, उसके बाद आगे का उन लोग रणनीति तय करेंगे कि किस तरीके से बढ़ना है।
जी। जी।
लेकिन इतना तय है कि निचली अदालत के फैसले को हाईकोर्ट में चुनौती दी जाएगी और कोर्ट ने जो पाँच साल की सजा सुनाई है और इनके जो
जी बिल्कुल जी। बिल्कुल देखिए बात करें मनोज जी तो कहना कि जिस तरह से रविवार की अगर बात करें तो रविवार को जिस तरह से बैठक बुलाई गई थी और इस बैठक में यह भी कहा गया था कि 20 लाख नए सदस्य बनाए जाए बना रहे हैं राजद के, लेकिन इस बीच सजा का ऐलान भी हो गया, लालू प्रसाद यादव को सजा भी मिल गई। तो ऐसे में क्या लगता है अब Jharkhand में राजद की जब पार्टी की बात करें तो कितना असर पड़ेगा, क्योंकि Jharkhand जो राजद है वो मजबूत पार्टी करने को लेकर लगातार रणनीति बना रही थी और ऐसे में कितना असर राजद की पार्टी पर?
देखिए, अगर हम राजद की बात करेंगे तो राजद कभी Jharkhand में एक ठीक ठाक स्ट्रेंथ वाली पार्टी हुआ करती थी। राजद के सांसद हुआ करते थे इस क्षेत्र से, यहाँ चार चार विधायक थे। लेकिन अभी अगर हम बात करेंगे तो मात्र एकमात्र विधायक है, हालाँकि सरकार में शामिल है और वो मंत्री है।
जी।
संगठन की अगर बात करेंगे तो संगठन जो है पिछले चार महीने से संगठन के तमाम जो पदाधिकारी है, संगठन को भंग कर दिया गया था और उसको नए सिरे से पुनर्गठित करने के लिए, संगठन को धार देने के लिए, संगठन की पहुंच बढ़ाने के लिए जब लालू प्रसाद यहाँ तेरह तारीख को पहुंचे थे तो चौदह तारीख को एक यहाँ पे एक बड़ा कार्यक्रम हुआ था प्रदेश कार्यालय में, जिसमें तमाम बड़े नेता राजद के जो हैं, प्रदेश प्रभारी जयप्रकाश नारायण यादव से लेकर के अब्दुल बारी सिद्दीकी, पूर्व मंत्री श्याम रजक और तमाम जो बड़े नेता हैं वो उसमें शिरकत किए थे और सदस्यता अभियान की शुरुआत की थी।
जी। जी।
उसके बाद फिर एक कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष संजय सिंह यादव को घोषित किया गया और तीन लोगों को चुनाव प्रभारी बनाया गया है, जो कि संगठनात्मक रूप से पार्टी का चुनाव करा करके और इस पार्टी को एक संगठनात्मक स्वरूप प्रदान करेंगे।
जी।
लेकिन इस सारी प्रक्रिया के लिए अभी समय है, इसमें सदस्यता अभियान शुरू कर दी गई है और ये चुनाव जो है वो सितंबर या अक्टूबर तक होने की संभावना है। हालाँकि इस बीच में जो ये खबर आई है तो निश्चित तौर पे एक जो इसका नकारात्मक असर पड़ेगा, कार्यकर्ताओं के उत्साह पे असर पड़ेगा।
बिल्कुल, कहने के देखिए सजा के ऐलान के बाद लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट कर भी बयान जारी किया, उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल से दो ट्वीट भी किया।
अब
तो कहने के इस ट्वीट को अगर देखा जाए तो क्या लगता है, ट्वीट में उन्होंने ये भी कहा कि सच और जनता का साथ हो तो जो हौसला अगर देखा जाए तो कहने के इस ट्वीट के जरिए उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं का हौसला भी बढ़ाया है।
देखिए, ट्वीट की जहां तक बात आ रही है, ये Lalu Yadav के ट्विटर हैंडल के तरफ से किया गया है या खुद Lalu Yadav ने किया है, इसको अभी समझना होगा।
जी
इस बात में अभी चूंकि इसको लेकर के कई तरह की बातें सामने आ सकती है। जेल मैनुअल की अगर हम बात करेंगे तो जेल मैनुअल में किसी भी कैदी को कोई भी मोबाइल या किसी भी तरह के फ़ोन के इस्तेमाल की जरूर इजाज़त नहीं दी जाती है।
जी
ऐसे हालात में यह ट्विटर ट्वीट कहाँ से हुआ, किस तरीके से हुआ, ये अपने आप का जो है एक बड़ा विषय होगा।
जी बिल्कुल,
हालांकि ये सारी चीज़ें जो हैं आने वाले समय में स्पष्ट हो पाएंगी, लेकिन इतना तय है कि इस ट्वीट को लेकर के भी आने वाले समय में एक।
चले बिल्कुल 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 चले बिल्कुल मनोज जी, तमाम बातचीत के लिए आपका बेहद शुक्रिया।